गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं सुमन यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में आपका स्वागत करती हूँ आज हम इस वीडियो में सैव द्रम के महतोपुन तत्यों और प्राचिन कालीन जो सोपारा नामक इस्तल था बंदरगा था ये इन सब के बारे में जानकरी प्राप्त करेंगे तो देखेगा आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारे यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज को सब्सक्राइब नहीं किया है अत्या आप हमारे वीडियोज को एक स्टुडेंट्स की तरह देखेगा पढ़िएगा समझेगा और यदि कोई गलती हमसे हो गई हो या फिर आपको और कोई इन्फोर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं ठीक है तो देखे पढ़ते हैं सैव दरम सिव भक्ती की प्रारंबिक जानकारी सिंदु घटी सब्वेता के अवसेसों से होती है तो सिंदु घटी सब्वेता की बारे में भी हमने पहले पढ़ा है सैव मत का उदे सुंग सातवाहन काल में हुआ था तो सुंग वन सातवाहन वन सीन सब के बारे में हम पढ़ चुके ह तो प्लेलिस्ट में जायके देखेगा आपको सब कुछ इनफोर्मेसन आपे मिलेगी तो जो सैवमत है इसका उदे सुंख सात्वाहन काल में हुआ था गुप्त काल में सैव धरम चर्मोत कर्स पर था रिगवेद में उन्हें पसुपती अथ्वा पस्वों का रक्सक कहा गया है तो सिव जी को रिगवेद में पसुपती अथ्वा पस्वों का रक्सक कहा गया है रिगवेद के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं सैव धरम के पांच सिधान्त कौन-कौन से थे? कार्य, कारण, योग, विधी तथा दुखान थे उपनिशिदों में सीव दर्षन और ज्यान तत्वय की मिमान सा की गई है तता उनका सम्मद इस्वयर, जीव और प्रकर्टी तत्वों से स्तापित किया गया है महाभारत में सीव का वर्णन स्रेष्ट देवता के रूप में हुआ है जिन से पासुपतास्त्र प्राप्त करने के लिए अर्जुन को हिमाले जाना पड़ा था अभिज्यान सांकूतलम में सीव के अस्ट रूप की इस प्रकार की व्याख्या की गई है जल अगनी होता सूर्य चंदर आकास प्रत्वी और वायू ये माना गया है कि बर्मा जगत के स्रस्टा हैं विश्णो पालक हैं और सिम समहारक हैं पुराणों में सीव की त्रियंबकम, भव, सर्व, महादेव, इशान, संकर, शूली, त्रिशूलधारी, पिनाकी, नील, लोहित, नील, ग्रीव, सिवी, कंठ, सहस्त्राक्स, व्रिश, भिद्वज, पसूपती, अति भैरव, आदि विभी नामों से स्तूती की गई है खजुराहों में उध्यन द्वारा एक मनोरम सीव मंदीर की स्तापना की गई थी, खजुराहों के कंठरिया महादेव का मंदीर स्तापत्य करला का अदबुद नमूना है भीम पर्थम सीव पासक था, उसने सोमनात का प्रस्तर्व का मंदीर बनवाया था, जो कालांतर में महमूद गजनवी ने नस्ट्री कर दिया था उसके बाद कुमारपाल ने उसका पुनह निर्मान करवाया था, वायू पुराण और लिंग पुराण के विवर्णों के अनुसार पासुपत मत का उदभव लकूलिन अत्वा लकूलिस नामक ब्रहमचारी द्वारा हुआ था, जो सीव के अवतार थे कापालिकों के इस्ट भरव हैं, जो सीव के अवतार मानने जाते हैं, राश्टर कूट सासकों ने एलोरा के विख्यात कैलाश मंदिर का निर्मान कर आया था, राज-राज पर्थम जो चोल सासक था, ने तंचोर में प्रसिद राज-राजेश्वर सैव मंदिर का निर्मान कि जो वरहदी स्वर के नाम से जाना जाता है तो देखेगा यह जो राज राज पर्थम का जो तंजोर का मंदिर है यह बहुत ही फेमस है कई बार प्रीक्षे में पूस लेते हैं कि राज राजे स्वर सेव मंदिर का निर्माण किस ने करवायता हुए था चोल सासक राज राज बंदरगा था इसका नाम सूपारक भी मिलता है वर्तमान में सोपारा नाला सोपारा नामक उपनगर के पास इस्तित है प्राचीन काल में यह भारत के पस्षिमी तठका सबसे बड़ा नगर था जहां से मेसोपोटामिया मिस्र कोची अरब तथा पूरवी अफ्रीका में व् थूरा पारक है महा भारत में इस स्थान का उलेग मिलता है मोरिय सासक असोग का एक सिलालेग यहां से मिलता है सोपारा का अभिलेग भारती ब्राहमी लिपी में है इसी ब्राहमी से वर्तमान देवनागरी लिपी का विकास हुआ है जबकि असोग के अन्य अभिलेग जैसे स सहबाज गड़ी तता मानसेरा की अबिलेकों ब्रामी मेनाओं के खरोष्टी में हैं तो हम असो के सभी अबिलेकों के बारे में पहले पढ़ चुके हों के सोपारे स्थूप में बुध और सोपारा में एक अन्य बोध विक्सु की मूर्ती भी मिलती है जिस प्रकार दक्षिन भारत के पसिमी तट पर इस्टा पूर्वे से ही मुजरिस अर्थात कॉंडूर्न गलूर विदेश व्यापार के लिए ख्याती प्राप्त बंदरगा रहा उसी परकार उत्तर भारत के पसिमी तट पर उसी कार्य करम में सोपारा भी भारत में परवेस के लिए एक इस बंदरगा का संपर्क विबिन देशों से रहा है सोपारा को सोपार का सुर्पर का जैसे विबिन नामों से जाना जाता था प्राचिन अप्रांता राजय की राजधनी होने का भी गोरव सोपारा को प्राप्त है कदाचित बाइबिल में उलेकित भारत ये बंदरगा है और फिर सोपारा ही था बोट साहिते महावन्स में उलेख है कि स्रीलंका के पर्थम राजा विजे ने सपारका से स्रीलंका के लिए समुद्र मार्ग से प्रस्थान किया था प्राचेन काल में सोपारा से नाने घाट नासिक महेस्वर होते हुए एक व्यापार मार्ग उज्जेन तक आता था इस बात की पुष्टी नाने घाट में साथवाहन वन्सिय राजों के सिलालेख से होती है जो मोरिय समराजे के पतन के बाद हावी हो गये थे सोपारा इनके अधिन आ गया था सक साथवाहन यूग में इस नगर का व्यापारी महत्वा बहुत अधिक बढ़ गया था दिव्यावदान में इसे वानी जी का बड़ा केंदर बताया गया है जहां व्यापारी अपने माल के साथ बरहे रहते थे यहां से जहां जमें बैटकर लंका थता सुवान भूमी तक पहुंचा जाता था यहां से स्रावस्ति को एक सीधा मार्ग जाता था सोपारा की मंडी कल्यान थी यूनानी रोमन लेख को ने भी इस बंदरगाह की महता का संकेत दिया है यहां से सोदागर यूनान थता रोम आते जाते थे पेरी पल्स से पता चलता है कि ब्रहगुकच थता सोपारा में व्यापारिक जहां जों को उतारने के लिए होड लगी रहती थी यदि कोई विदेशी जहां सोपारा पहुंचता था तो उसे ब्रहगुकच के रक्षक बलपूर्वग वहां ले जाते थे अरब सागर का तटवर्ती बंदरगाह होने के एकान सोपारा पस्चिमी देसों को जानने का पर्मुकेंदर बन गया था ठीक है यह इनफोर्मिस्टन थी सोपारा के बारे में जो एक महतोपुन बंदरगा था तो देखेगा इस वीडियो में हमने सोपारा के बारे में पढ़ा और महतोपुन जानकरी प्राप्त की और इसी तरह है बने रहे हमारे यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज पे धन्य आगवाद